Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar and आज मैं आपको DETERMINERS और ARTICLES के जो पार्ट टू है वो साथ में लेने वाला हूँ। इससे पहले मैंने ARTICLES और DETERMINERS अलग-अलग लिए थे, पार्ट वन दोनों का अलग-अलग लिया था मैंने, ठीक है। तो आज क्या हम करने वाले हैं, उन दोनों को साथ में हम लेने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें। ओके, सो आज हम बात करेंगे वो क्वेश्चंस की भी जो मैंने आपको पिछले वीडियोस में दिए थे आपको करने के लिए, उन पे भी हम बात करेंगे, ठीक है। पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे और आज मैं एग्जाम्पल्स लेने वाला हूँ जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और ये लास्ट लेक्चर होगा हमारा, ठीक है। अच्छा, ये वीडियो मैं ट्वेंटी नाइन्थ को बना रहा हूँ, अगर थर्टीएथ को ईद हुई तो I wish you a very very happy Eid. आज हम DETERMINERS और ARTICLES का लास्ट लेक्चर ले, ले रहे हैं, ठीक है। इसमें जो है ये जो हैं चार क्वेश्चंस, ये मैंने आपको पूछे थे, ठीक है, पिछले वीडियोस में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन क्या था, do you have dash post card, yes I have dash. अच्छा, ऑप्शंस क्या दिए हैं यहाँ पे, एनी, सम। ऑप्शन ए क्या है हमारे पास, एनी या सम। ऑप्शन बी हमारे पास एनी वन। ऑप्शन सी है एनी नन। ऑप्शन डी क्या है, सम और सम। तो यहाँ पर ये पोस्ट कार्ड क्या है, ये सिंगुलर है, तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे उसके हिसाब से, क्या आपके पास कोई पोस्ट कार्ड है, ठीक है। अगर हम इसको आपको ट्रिक्स के साथ याद रखना है, ठीक है। जो ग्रामेटिकल रूल्स होते हैं वो अलग बात और ट्रिक्स अलग बात, क्योंकि एग्जाम में आप, आपको ऑप्शंस देखने हैं कौन सा मोर अप्रोप्रिएट है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एनी और वन। ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी, ये जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, she showed dash concern for her step daughter. Step daughter आपको समझना है, स्टेप डॉटर क्या होती है, मतलब, अ, स्टेप डॉटर डॉटर नहीं होती ना क्लियरली, ठीक है। तो वहाँ पर हम सबसे पहले फ्यू और सम को हटा ही देते हैं, ये तो हम यूज़ नहीं कर सकते। अब यहाँ पर क्या है, अ लिटिल जो है ये आपको याद रखना है, अ लिटिल मतलब आर्टिकल जो यूज़ हो रहा है लिटिल के पीछे अ लिटिल, ठीक है, ये कंबाइंडली बन जाता है कि थोड़ा सा, ठीक है। इसलिए आपको यहाँ पर क्या यूज़ करना है, उसने अपनी मतलब स्टेप डॉटर के लिए थोड़ा सा कंसर्न दिखाया, इसका मतलब आपने कौन सा, अ, ऑप्शन करेक्ट करना है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड क्या बोल रहा है? Did dash write with my pen when I was away. क्या किसी ने मेरे पेन से लिखा जब मैं यहाँ नहीं था? अब सम तो नहीं आ सकता, वो क्लियर हो गया आपको। अब समवन, अ, भी नहीं आ सकता क्योंकि वो एक पर्टिकुलर ग्रुप की बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा? Option C. Option C will be the correct answer. Okay, so you have to tick the option C. ठीक है, ये, ये वाला ऑप्शन, ठीक है, ऑप्शन सी आपको करेक्ट करना है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछ रहा है? All the boys went to beach but only dash could swim. यहाँ पर ऑप्शन ए क्या दिया है? Few, option B a few. ठीक है, यहाँ पर लिटिल और द लिटिल को तो हटा ही देना है क्योंकि यहाँ पर बॉयज़ को हम काउंट कर सकते हैं तो उसको फ्यू अ फ्यू में हम बोल सकते हैं। अब कौन सा सेलेक्ट करना है? डेफिनेटली मैंने आपको बताया जो आर्टिकल हम यूज़ करते हैं अ, इसके साथ आपको ऑप्शन बी करेक्ट करना है। ठीक है, अच्छा ये बात हो गई उन चार की। अब हम आगे भी इसी के बेस पे क्वेश्चन करेंगे, DETERMINERS के बेस पे। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड में हमें चार क्वेश्चंस और दिए हैं। There are dash countries in the world where population is not growing fast. ठीक है, ऑप्शन ए आपके पास दिया है any, option B many, most और मच। एनी होता है कोई कंट्रीज, मतलब नहीं आएगा। ऑप्शन सी मोस्ट दिया है, वो भी नहीं आएगा। ऑप्शन बी क्या दिया है हमारे पास? मैनी कंट्रीज, बहुत सारी कंट्रीज। मोस्ट क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये जो है, अ, मतलब एक थर्ड फॉर्म है। ठीक है, मैनी जो है ये इस पे बेस्ट सूट, सूटेड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर, अ, कंट्रीज़ का बोला है कि बहुत सारी कंट्रीज़। ठीक है, तो आपको डेफिनेटली यहाँ से समझ आ जाना चाहिए कि ये जो है यहाँ पर ऑप्शन बी जो है, ऑप्शन बी आपको करेक्ट करना है। ठीक है, एक सेकेंड, ऑप्शन बी ये वाला आपको करेक्ट करना है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? This car hardly uses dash petrol. अब यहाँ पर भी आपको ध्यान देना है, मुश्किलों से, मतलब मुश्किल से ये कार जो है कोई पेट्रोल यूज़ करती है। ऑप्शन दे, अ, मतलब आप मतलब मीनिंग से ही समझ जाएँगे कि इसका जो आंसर है वो क्या है, ऑप्शन बी है, क्योंकि पेट्रोल, अ, ये कार जो है कोई पेट्रोल हार्डली यूज़ करती है, मतलब मुश्किल से कोई पेट्रोल यूज़ करती होगी ये। ठीक है, आपको इसी से मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूँ, मैं आपको मतलब ये नहीं रूल्स नहीं सिखा रहा हूँ यहाँ पर अभी। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो टाइप के क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं मैं आपको वही बता रहा हूँ। ठीक है, तो आपको उसी हिसाब से करना है और ये एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना है क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, could you lend me dash for a few days. Option A हमारे पास money, option B any money. जब मनी की बात की की गई हो तो आपको हमेशा याद रखना है, अगर आपके पास ऑप्शंस सम, एनी या लिटिल वगैरह, फ्यू वगैरह में है तो आपको हमेशा वहाँ पर सम, सम यूज़ करना है, ठीक है। ये भी आपको ट्रिक याद रखनी है। ये आ गया आपका करेक्ट आंसर। इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट क्या है, dash language do they speak in Brazil. Dash language do they speak in Brazil, मतलब कौन सी लैंग्वेज, ठीक है। तो यहाँ पर हम कौन क्या यूज़ करेंगे, हुज क्या होता है किसकी, व्हाट क्या होता है क्या, ठीक है। ऑप्शन ए जो है विच, ये जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट की, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, there is dash ice cream in the fridge if you would like some. Option A क्या दिया है हमारे पास, लिटिल। ऑप्शन बी क्या दिया है हमारे पास, अ लिटिल। ऑप्शन सी क्या दिया है, few. Option D a few. यहाँ पर भी आपको याद रखना है, जैसे मैंने आपको पीछे बताया, फ्यू और अ फ्यू को यहाँ से हटाई देना है आपको, और अ लिटिल और लिटिल में यहाँ पर भी आपको क्या टिक करना है, अ लिटिल ही, सॉरी यहाँ पर भी आपको क्या करना है, अ लिटिल ही टिक करना है, मतलब बी पार्ट आपको टिक करना है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। She walked out without dash explanation. अब यहाँ पर लीस्ट दिया है ऑप्शन डी में, ऑप्शन सी में सम दिया है, ऑप्शन बी में नो दिया है और ऑप्शन फर्स्ट में एनी दिया है। विदाउट जब भी हो, अगर ये ऑप्शंस हो एनी, नो, सम और लीस्ट, इनमें से आपको एनी ही यूज़ कर, uh, मतलब चूज़ करना होता है, क्योंकि आपका जो है ऑप्शन बेस्ड होता है वहाँ पे, ठीक है। तो आपको जो है कंफ्यूज नहीं होना है इन मतलब इन चीज़ों में कि ये कैसे वो कैसे, ठीक है। और इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही करवा रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अलेवन क्या है, those people have dash money, ठीक है। अच्छा, मतलब यहाँ पर भी आपको मैं बता दूँ, a lot of, a lot, a lots of अगर होगा और मनी से रिलेटेड कोई भी बात हो रही हो, ठीक है, कोई भी बात हो रही हो, तो आपको क्या करना है, सिंपली अ लॉट ऑफ, ये याद रखना है आपको, अ लॉट ऑफ, ठीक है। ये आपको ज़रूरी याद रखना है, जो ये अ लॉट ऑफ है ये यूज़ करना है मनी से रिलेटेड जब भी बात हो रही हो, ठीक है, क्योंकि दैट इज़ काउंटेबल, ठीक है, मनी इज़ काउंटेबल। तो यहाँ पर एक रूल है, इंग्लिश का भी अब अपना एक रूल होता है, ठीक है, तो यही रूल आपको यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। I bought the dash expensive bike.
अब लेस आएगा, लीस्ट आएगा, अनदर आएगा या अदर आएगा। अब देखना है यहाँ पर आपको द जो है आर्टिकल क्या है, डेफिनेट आर्टिकल। तो लीस्ट क्या है, यू लीस्ट जो है ऑप्शन बी आपका, ये, ये जो है ऑप्शन बी, ये क्या बन जाता है, ये डेफिनेट बन जाता है। कैसे बन जाता है मैं बताता हूँ, क्योंकि सबसे सस्ती हो गई ये, ठीक है, तो मतलब सबसे यूनिक हो गई, ठीक है। लेस तो लेस में आप सबसे लीस्ट नहीं बता सकते, अनदर भी जो है वो आप मतलब डेफिनेट नहीं बता सकते, ठीक है। इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन बी आपको करेक्ट करना है, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। I can write with dash hand, ठीक है। अब एवरी तो यूज़ नहीं कर सकते यहाँ पर हम, क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे बहुत सारे हाथ थोड़ी ना है। ऑप्शन बी हम इसलिए यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर हैंड्स नहीं है, यहाँ पर हैंड है, ठीक है। ऑप्शन सी को देखते हैं, इधर हम यूज़ कर सकते हैं क्या, अच्छा ठीक है, इसको छोड़ देते हैं। डी, डी पे चलते हैं। बोथ, बोथ को हम यूज़ कर सकते हैं क्या, नहीं कर सकते, क्योंकि तब भी यहाँ पर हैंड्स होना चाहिए था, हैंड नहीं होना चाहिए था। इसका मतलब क्या है, आपका सी जो है करेक्ट हो जाएगा, means I can write with either hand, ठीक है। तो ये बात हो गई DETERMINERS की, ओके। अच्छा, तो अब हम वो आर्टिकल्स की बात करेंगे जो मैंने क्वेश्चंस पूछे थे आपको पीछे, बहुत, अ, मतलब इजी थे वो, आपने बहुत लोगों ने आंसर्स भी किए थे। क्वेश्चंस क्या है, क्वेश्चन नंबर वन है they usually spend their holidays in dash India, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है कि वो इंडिया में मतलब क्या गुजारते हैं, हॉलीडेज़, ठीक है, यूजुअली, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, मैंने आपको बताया था कि जिसके साथ कोई भी आर्टिकल ना आए तो उसके साथ आपको नो आर्टिकल, ठीक है। इसका मतलब इसके साथ आपको क्या करना है, नो आर्टिकल यूज़ करना है। Question number one, no article, there will be no article. आपके पास चार ऑप्शंस होंगे तो आपको नो आर्टिकल पे टिक कर देना है, ठीक है, सिंपल। अच्छा, KASHMIR has dash best climate, best आ गया तो मतलब ये क्या हो गया, इसका सबसे यूनिक, सबसे अच्छा है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर हम क्या यूज़ कर सकते हैं, द यूज़ कर सकते हैं, सिंपल। उसके बाद the sun rises in dash east, ठीक है। यूनिवर्सल ट्रूथ आप जानते हैं, उसी को हम वहाँ पर जो भी यूनिवर्सल ट्रूथ्स होते हैं वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, द यूज़ करते हैं। अच्छा, नेक्स्ट है Zara is a is dash good person, ठीक है, मैंने आपको पहले ही आंसर बता दिया। इसका आंसर क्या है, इसका भी ए है, क्योंकि गुड पर्सन क्या है, गुड जो है कोई भी हो सकता है, मतलब ये इंडेफिनेट है, ठीक है।
डेफिनेट नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, अ यूज़ करेंगे। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर फाइव है, Rahul wants to take dash break, ठीक है, मतलब ब्रेक्स तो बहुत सारी ले सकता है बंदा, वो एक ब्रेक लेना चाहता है, इसका मतलब अ ब्रेक, ठीक है। उसी तरह से it might take me dash hour to reach there, यहाँ पर क्या देखना है आपको, आवर जो है कौन सी, अ, प्रोनाउंसिएशन निकाल रहा है यहाँ पे, आवर जो है यहाँ पर, अ, वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, मतलब वॉवल साउंड से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, वॉवल से स्टार्ट नहीं हो रहा है लेकिन वॉवल साउंड कर रहा है, जो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है बहुत सारा। इस, इसमें जो है ऑप्शन क्या आएगा, आंसर क्या आएगा, एन आएगा, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बात करते हैं, Jammu is called the city of temples, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम किसी और को सिटी ऑफ टेम्पल्स नहीं कहते, तो मतलब इसमें आंसर क्या आएगा, द आएगा, ठीक है। Who is dash prime minister of India, तो प्राइम मिनिस्टर जो है एक ही रहता है एक time पे, ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, द यूज़ करेंगे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर भी जो है यहाँ पर एक, मतलब एक time पे तो वो यूनिक ही होता है ना, एक ही होता है, ठीक है, इसलिए हम यहाँ पर भी क्या यूज़ करेंगे, द यूज़ करेंगे, ओके, ठीक है। अच्छा इसकी हम और एग्जांपल्स लेते हैं आगे। ओके, आर्टिकल्स दिए हैं हमारे पास। Question number one, these eggs are sold by dash dozen, ठीक है, यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, द यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि डजन जो है वो भी एक पर्टिकुलर चीज़ है, ठीक है, यहाँ पर इसलिए हम द यूज़ करेंगे। स्विच ऑन द लाइट, ठीक है, हम पूरी लाइट की बात कर रहे हैं कि इसको स्विच ऑन करो, ठीक है, द यहाँ पर यूज़ होगा इसीलिए, ठीक है। अच्छा, he is dash unlucky man, ठीक है, अब यहाँ पर अनलकी है, अ, अ की साउंड निकल रही है, तो हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ पर, एन अनलकी मैन, ठीक है। साउंड देखनी है आपको हमेशा, आपको ये नहीं देखना है कि मतलब, अ, सेंटेंस जो मतलब जो भी वर्ड है आपका, आपने ये नहीं देखना है कि कौन से, अ, लेटर से स्टार्ट हो रहा है, आपने ये देखना है कि साउंड किसकी निकाल रहा है, ठीक है। उसी तरह से give me dash umbrella which you bought yesterday, यहाँ पर मिस्टेक हुई है, यहाँ पर B O U G H T होना चाहिए था, ठीक है, वो मैं, अ, पी डी एफ में देखूंगा अगर ठीक हो सकता है, नहीं तो आप यहीं से मतलब याद रखना, रख लेना, ठीक है। Give me dash umbrella which you bought yesterday, अब यहाँ पर अम्ब्रेला जो है एन हमें यूज़ करना चाहिए था, लेकिन जो उसने ख़रीदा, कल ख़रीदा, ठीक है, मतलब एक पार्टिकुलर जो ख़रीदा था उसने उसी की बात कर रहा है, तो मतलब ये पार्टिकुलर बन गया, इसलिए हम द यूज़ करेंगे यहाँ पर। अच्छा, उसके बाद dash youngest boy has just started going to school, यहाँ पर क्या हम यूज़ करेंगे? यहाँ पर द यंगेस्ट बॉय, ठीक है, क्योंकि वो सबसे छोटा है, ठीक है। जैसे मैंने हमने इसके लिए इसके ऊपर भी बहुत एग्जांपल्स पढ़ी, ठीक है, तो ये भी एक पर्टिकुलर बन जाता है क्योंकि सबसे छोटा। He is dash honest official, ठीक है, यहाँ पर he is dash honest official मतलब एन ऑनेस्ट, क्योंकि यहाँ पर क्या यूज़ होगा? एन होगा। क्यों यूज़ होगा? क्योंकि ऑनेस्ट जो है और साउंड किसकी निकाल रहा है स्टार्टिंग में? ओ की, ठीक है, मतलब ओ क्या है? वॉवल है, इसीलिए यहाँ पर एन यूज़ होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Buxar is a historical town, ठीक है, तो Buxar is a historical town यहाँ पे यूज़ होगा। कैसे यूज़ होगा? Buxar is a historical town because historical town बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, ये पार्टिकुलर नहीं है। उसी तरह से this is this is dash car I bought yesterday, मतलब कौन सी कार जो यस्टरडे उसने पह-, पहले दिन खरीदी उसकी बात कर रहा है, मतलब यहाँ पर क्या आएगा? द आएगा, जैसे ऊपर भी ऐसी एग्जांपल हमने ली थी, ठीक है। Question number nine, I take dash glass of milk every day. अच्छा, कौन से, मतलब I take dash glass of milk every day. अब ग्लास ऑफ मिल्क जो है यहाँ पर द, द भी हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये पर्टिकुलर नहीं बन जाता, यहाँ पर डेली उसकी बात की जा रही है रूटीन की, तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे? अ यूज़ करेंगे। उसके बाद टर्न टू डैश लेफ्ट, ठीक है, अब बंदा, अ, डायरेक्शन पूछ रहा है तो या फिर किसी को बोल रहा है यहीं से बंदा कि आप लेफ़्ट जाएं, ठीक है, तो वो कैसे बोलेंगे? उनको पता होगा कि कहाँ पे लेफ़्ट जाना है, इसलिए ये क्या बन गया? पर्टिकुलर बन गया, जहाँ पर आपको क्या कर, क्या यूज़ करना है? द यूज़ करना है, ठीक है।
ओके, सो लास्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 11, मैं चाहता हूँ कि आप वो खुद ही करें और कमेंट्स में आंसर्स दें, ठीक है। Thank you so much for watching this video. I will see you in the next video.